आज हम लोग डिसकस करेंगे CRPC का सेक्शन 91 यह आपका जो चेप्टर है वो चेप्टर 7 ने बताया गया इसको CRPC का चेप्टर 7 सेक्शन 91 से लेकर 92, 93, 94 को डिसकस करेंगे इस वीडियो में कि छुटे-छुटे सेक्शन है तो इसी लिए एकी वीडियो में मैंने सोचा कि यह चारो सेक्शन को कवर कर दूँ देखेंगे इस चेप्टर का नाम है process to compel the production of things think मतलब कोई वस्तु, कोई समान, कोई document, कोई gadgets, मतलब anything देखेंगे सेक्शन 91 कहता क्या है summon to produce document or other things मतलब जब कभी समन भेया जाता है particular तो किसी व्यक्ति को बुलाने के लिए भेया जाता है लेकिन यहाँ पर क्या है? summon to produce document or other thing मतलब अगर court को लगता है कि हाँ particular किसी व्यक्ति के पास कोई ऐसा समान है कोई ऐसी वस्तु है, कोई ऐसा document है जिसको उसकी जरूरत है तो ऐसे condition में वो क्या करेगा? ऐसे condition में court उसको एक return समन भीजेगा, return में लिख की भीजेगा कि आप इस वस्तु के साथ, इस document के साथ, इस date पर, इस time पर इस court में उपस्थित होएं कहाँ बताया गया है? section 91 में बताया गया है अब देखे क्या कर रहा है? इसका subsection 1 यही कर रहा है, court issue someone to those person who have a custody of the things which are required in court section 1 में बोला गया है, किसके section 1 में? section 91 के subsection 1 में बताया गया है कि अगर आपको समन भेजा जाएगा, किसी भी चीज को produce करने के लिए court में, किसी भी चीज को sow करने के लिए चाहे वो document हो, चाहे कोई समान हो, चाहे कोई material fact हो, तो आप उस date पे, उस court पे, उस particular time पर पहुचेंगे subsection 2 में क्या बताया गया है? अगर उस particular date पर उस particular time पर उस particular court में, वह व्यक्ति जिसको समन भेजा गया है, वह physically ना पहुच कर, बलकि जिस document या जिस things की, जिस वस्तु की code को ओ सकता है, उसको में भेजवा देता हूँ, anyhow, मैं पारसर करके भेजवा देता हूँ, या फिर कोईया कर देता हूँ, या फिर किसी hot person के माध्यम से भेजवा देता हूँ, तो यहां मारा जाएगा, कि हमने उस समन का follow किया, हमने उस आदेश का पालन किया, जनरी नहीं कि मैं उससे दिन पहुचू हुई, main चीज क्या, material fact क्या था, कि वो things, वो document उनको चा रहा था, court को, तो मैंने उसको भेजव पादिया, तो यहां पर यहां माना जाएगा, कि मैंने उस समन का पानन किया, सब section 3 क्या करता है, this section will not be applicable on Indian Evidence Act, मतलब यह जो किसी भी चीज को तुरंत बुला कर produce कर देना, court का यह जो power है, section 91 में बताया गया है, यह कुछ section पे applicable नहीं होगा, कहा applicable नहीं होगा, Indian Evidence Act, भारति साथ चैदियाम पे यह section लागू नहीं होगा, किस कि section पे लागू नहीं होगा, भारति साथ चैदियाम के section 123, 124 और Bank Book Evidence Act 1891, and postal, telegram, which is in the custody of post office, कोई भी postal है, कोई telegram है, जो कि किसके custody में है, post office के custody में है, तो वहां पे section 91 applicable नहीं होगा, तो यह बहुत ही चोटा का section है, इसमे चैदियाम लाल AIR 1965 Supreme Court 1251, case number, it will not use during the trial of accused, because it is the violation of article 20, subsection 3 of the constitution's right, मतलब, जो things को आप बुलाएंगे, उसको समन के साथ उसको बुलाएंगे, उसको बुलाएंगे, उसको पूलाएंगे, उसको पूलाएंगे, उसको पूलाएंगे, उसको उसके trial के लिए, ठीक है, उसको उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन राज के समय यूज नहीं करेंगे, मतलब कहा गयाना कि किसी भी चीज को खुद के द्वारा वो सो कर रहा है, तो खुद उसको सजा देने के लिए, उस चीज को हम लोग यूज नहीं करेंगे, यह हमारे भारती सविदान का, आर्टिकल 23 का, उनलं कि जिस डाकुमेंट की, जिस टेलिग्राम या फिर कोई ऐसा पार्सल है, जो किसके कस्टेडी में है, पोस्ट आफिस के कस्टेडियन में है, तो हमने कहा के था कि यह सेक्शन कहां पर लागू नहीं होगा, यह सेक्शन ऐसे चीज़ों पर लागू नहीं होगा, जो मैटरिय तो उसको क्या है उसकी हमको जरूरत है investigation के लिए जाच के लिए तो ऐसे condition में क्या करता है ऐसे condition में CJM और DM और High Court को या और प्रावर होता है कि उसको आधेश दे ठीक है उसको आधेश दे कि पर्टिकुलर पार्सल को आप हमारे पास भिजवा दीजिए हमको उसका investigation करना है या फिर अगर trial चल ला है तो उसमें वह उसको instruct कर सकता है उसको आधेश दे सकता है कि उस पा और High Court के पास है अब section 93 discuss करते हैं अब आते है section 93 के बारे में section 93 करता है when search warrant में EB issue search warrant कभ इसू किया जाएगा देखिए वारंट आपको जानते है किसी चीज़ को किसी चीज़ को बुलाने के लिए और फिर किसी चीज़ को पकड़ने के लिए वारंट इसू करते है तो search warrant कभ इ 91 में उसको बुलाया जाता है समन पे कि अब है हमारे पास प्रस्तुत हो नहीं आता है 92 में क्या किया जाता है उसको कुछ things के साथ कुछ material के साथ या कोई document के साथ जो लगता है court को कि उसको requirement है बुलाया जाता है नहीं आता है तो in that condition क्या होता है वह search warrant इसू कर सकते है और द जिस file की हमें जवरत है तो ऐसे condition में भी court क्या कर सकता है court search warrant इसू कर सकता है it may be issue it may be issue for general for general search if court feel that the things may be find in that particular area देखिए court क्या होता है general search warrant भी इसू कर सकता है अगर court को लगता है कि उस particular area में ही वह चीज मिल सकता है तो यह general search है मतलब पुलिस जाके वहाँ पे search कर सकती है उस प्रॉपर location को उस particular place को तक कि वो जो things जो document की requirement है court को वो उसको मिल जाए तो general search के लिए कर सकती है अब देखिए micro search from the macro अगर court को लगता है ठीक है बहुत बड़ा महल है बहुत बड़ा place है अब court को लगता है कि पूरे महल में वो चीजे नहीं मिल सकती है particular जहां पे accounting का work हो रहा है जहां पे लेका भाही maintain किया जा रहा है कि bookkeeping का work किया जा रहा है तो वहीं पर हो सकता है तो जो search warranty करेगी उसमें वो mention कर देगी कि आप सिर्फ और सिर्फ उस पुरे टाउन का पुरे उस महल का आप search warrant के इसू के तरह उसके पुरे जो उसका महल है उसको आप तीतर पीतर मत कीजिए आप उसके सारे documents से मत खिलवाग कीजिए आप सिर्फ और सिर particular एक particular place पर जाकर search करना है उस पर mention आता है आपको हर चीज़ वहां पर बिखनी के जगरत नहीं है और देखिए लास में क्या कहा गया है सब section 3 में कहा गया है if document is in the custody of post office अगर document या कोई things किसके custody में है post office के custody में है ठीक है कोई ऐसा postal है कोई ऐसा telegram है उस condition में search warrant कौन इसू कर सकता है उस condition में search warrant सिर्फ और सिर्फ DM district magistrate जिसको आप लोग collector करते हैं या फिल CJM चीफ जिडिसर मजिस्ट्रेट के एनिसूदा search warrant यह आपका था section 93 section 94 का आप डिसकस करते हैं यह डिल करता है search of place suspected to contain the stolen property false document etc अब देखिए इसमें क्या है इसमें जुरी चीज़ें मैं बताता हूं इसके पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप हमाई चैनल को सब्स्राइब करने बैल आइकन को प्रेस करने ताकि हमारा जो भी अपकमिंग वीडियो है वह आपके पास आसानी से पहुंसता रहा है जैसे भी आप बैल का बैल आइकन क्लिक करते हैं तो इक नोटिफिकेशन आपके मोवाईल पर आता रहेगा और आप हमारे इंस इस विडियो के लास्ट में इन बाक्स में देर दिया जाएगा सकता है जहाँ पर कोट को लगता है कि कोई भी इस्टोल प्रॉपरिटि या फिर फॉस्ट डपुमेंट वहाँ पिर उसका खरीज भिक्री खरीज फरोग हो रहा हो तो ऐसे कर्डिशन के लिए ऐसे जहां पर विजिट करके सर्च करने के लिए भी सर्च व्रारेंट इसु चैंज कर सकता है, कौन कर सकता है, DM, SDM, या 1st Class Magistrate के पास या पार होता है, कि वो ऐसे जगा का भी जहां पर उसको सक हो, की परटिकुलर प्लेस पर, या फिर कई सारे ऐसे particular place हो सकते हैं जहां पर खरीद, विक्रीव, चोरी के समान की लेंद देंग किया रहता है तो ऐसे condition में क्या को होता है SDM, DM या फिर first class management को द्वारा search warrant इसू किया रहा सकता है किसी भी चीज को खोजने के लिए या फिर objectional article जैसे counterfeit coin को होता है गलाव अलाकर लोग उसो modified करके बेशने का प्रयास करते हैं इन सब चीजों को सर्च करने के लिए यह लोग भेश सकते हैं अब देखिए इसमें का गया है कि दोज कोई विचार मेड़ बाइड बाइड़ कंट्रावेंशन ऑफ दा मैटले अठारास ओठास ओठासी के कंट्रावेंशन में जो भी कोई बनाया जा रहा है जो चीज़े बनाई जा रही है उसका खरीद विक्रिक की जा रही है तो यह भी क्राइम है ऐसे जगह के लिए भी वहाँ पर सर्च वारेंट इसू किया गया कि आप उस पर्टिकुलर प्लेस पर जाईए उस जैसे चार ल जाओ नहीं है कि वहाँ पर विएट करके जार्श करना चाहिए वह अपने असिस्टेंट में और भी अपने सब्टिकुलर प्लेस पर जाएगा देखेगा अगर वसी चीज़ पाई जाती है चोरी की समान खरीदिना बेचता हुआ वैक्ति भी पाई जाता है या फिर सिक्को को को कुछ रचित करके या फिर उसको मोडिफाइड करके जैसे होता था कि जब 20 पैसा बंद हो गया था तो लोग उसको एलमुनियम की तरह उसको गला कर बेचना शुरूर कर देते या फिर कुछ लोग होते हैं जो को गलाते है या फिर अभी आप देख रहे होंगी कि कई जो प्रबिया है अब बात करें कि तो जितना पैश करेंशी हमारे पास होता है तो संखिय हो año यहाईगी जब ्नोट बंदी हुआ था तो बहुत सबस्के भारतिय मुद्रा ज़ा दिया था तो सुचें वह धो रहर ही हो Gucci कोई अब्जेक्सनल आर्टिकल है मतलब counterfeit coin है या फिर कोई coin है उसको तोर मरोल कर बेचा जा रहा है या फिर कोई चोरी का संपत्ति है तो ऐसे particular place पे हम लोग complain करके DM, SDM या magistrate first class के order से वहाँ पे search करवा सकते हैं तो आज के इस channel के मार्धिम से हमने आप आपने सिखा section 91, 92, 93 and 94 अगर आपको किसी प्रकार का इसमें कोई doubt होता है तो आप comment box में कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि कुछ और section है जो आपको नहीं समझ में आ रहे हैं आप इस comment box पे जाकर आप पूछ सकते हैं कि सर इस section को आप कैस कब discuss करना है या फिर particular कोई section है जिस पर आ चाहते हैं तो आप comment box पर जरूर कमेंट किया कीजिए और instagram पर आप फॉलोग कर लिए जैसे हम लोग कोई नया वीडियो डालते हैं तो इसका description में हम लोग instagram पर डाल देते हैं तो आज के लिए इतना हुई thank you